दोस्तों, श्रीलंका के खिलाफ टीम इंडिया को पहले वनडे में जब आखिरी छह गेंदों पर चाहिए थे 18 रन, बल्लेबाजी पर थे खुद कप्तान हिटमैन rohit sharma के साथ rishabhpant आग उगलने को तैयार थे। matheesapathirana फिर अंतिम ओवर में हुआ ऐसा घमासान कांप उठा पूरा क्रिकेट जगत। तो आखिर कैसे आखिरी वनडे में श्रीलंका ने पलटवार से भारत को हक्का बक्का कर दिया। ऐसा क्या हुआ अंतिम गेंद तक खेले गए मुकाबले में जिसने क्रिकेट इतिहास को पलट दिया? किसने लगाया है इस मुकाबले में मैच विनिंग छक्का? कौन बना जीत का सबसे बड़ा हीरो? दिलों की धड़कनें कई गुना बढ़ा देने वाले इंडिया श्रीलंका के बीच खेले गए इस रोमांचक पहले वनडे की पूरी हाईलाइट का वीडियो हम आपको दिखाएंगे। लेकिन उससे पहले आपको क्या लगता है कि विराट, रोहित और rishabhpant में कौन सबसे खतरनाक बल्लेबाज है? अपनी राय हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताइए। दोस्तों, जब विश्व क्रिकेट की दो सबसे बड़ी टीमें श्रीलंका और भारत एक दूसरे के आमने सामने हो, तब मुकाबले में रोमांच तो पहले ही अपनी सारी हदों को पार कर चुका होता है। ऐसा ही हमें एक बार फिर देखने को मिला। हालांकि टी ट्वेंटी सीरीज में तो श्रीलंका अपना दम खम नहीं दिखा पाई। सूर्य के नेतृत्व में भारत के युवा सितारों ने लंका को बुरी तरीके से हराकर टी ट्वेंटी सीरीज को अपने नाम कर लिया। लेकिन जैसे ही वनडे की बारी आई, तब श्रीलंका ने अपना असली रंग दिखाते हुए तगड़ा पलटवार करने की भरपूर कोशिश की। जी हां, टी ट्वेंटी के बाद वनडे सीरीज के पहले मुकाबले में अपनी लाज दांव पर लगाकर सितारों से सजी श्रीलंका की टीम जब टीम इंडिया के सामने उतरी, तब रोहित और कोहली के विध्वंस के बाद rishabhpant का बल्ला इस कदर गरजा की श्रीलंका के साथ साथ करोड़ों क्रिकेट प्रेमियों की रूह कांप गई। दोस्तों, इस महामुकाबले में भारतीय कप्तान rohit sharma ने टॉस जीतकर दोबारा से श्रीलंका को पहले बल्लेबाजी करने का न्योता दिया और उनका यह मास्टर प्लान काम कर गया। गेंदबाजी करने आए arshdeepsingh और mohammedsiraj ने अपनी आग उबलती हुई गेंदबाजी से प्रेमदासा स्टेडियम में ऐसा तहलका मचाया कि 100 रनों के भीतर श्रीलंका ने अपने चार बल्लेबाज गंवा दिए थे। ऐसा लगा था कि श्रीलंका शायद 200 रन भी ना बना पाए, लेकिन इस मुश्किल की घड़ाई में अपनी टीम के लिए सबसे बड़ा हीरो बन गए उनके कप्तान चरित्र असलंका। जी हां, इस खिलाड़ी ने भारतीय टीम को जमकर खून के आंसू रुलाए। अर्शदीप से लेकर सिराज, कुलदीप सभी की जमकर पिटाई करते हुए इस बल्लेबाज ने केवल अट्ठावन गेंदों में 113 रनों की अद्भुत शतकीय पारी खेली, जिसे उन्होंने 10 चौकों और 6 खौफनाक छक्कों से सजाया था। तो वहीं अंत में उतरे दसुन शंका ने भी अर्धशतक झड़ाकर श्रीलंका को 50 ओवरों में 312 रनों तक पहुंचा दिया था। श्रीलंका के फैंस तो इतना बड़ा लक्ष्य देखकर अभी से जश्न मना रहे थे। उन्हें लगा कि यहां तक पहुंचना भारत के बस की बात नहीं है, लेकिन असली तबाही तो अभी आने वाली थी। जी हां दोस्तों, अब इस लक्ष्य को जल्द से जल्द हासिल करने विस्फोटक भारतीय कप्तान rohit sharma के साथ भारतीय टीम के प्रिंस शुभमन गिल की खतरनाक जोड़ाई मैदान में उतरी थी।
अपने करियर के सबसे शानदार फॉर्म में चल रहे शुभमन गिल ने असलंका के ही अंदाज में लंकाई गेंदबाजों को आड़ाए हाथों लिया। वापसी के साथ ही टीम इंडिया की क्लासिकल जोड़ाई गिल और रोहित के बीच एक बेहतरीन ओपनिंग पार्टनरशिप हुई। जीत की नींव बिछा दी गई थी। पहले छह ओवर में ही इन दोनों खिलाड़ियों ने अपनी विस्फोटक बल्लेबाजी से 50 रनों की ओपनिंग पार्टनरशिप बनाकर लंका के खेमे में टहलका मचा दिया था। हालांकि गिल धमाकेदार शुरुआत के बाद 36 रन बनाकर आउट हो गए, लेकिन इसके लिए उन्होंने केवल 29 गेंदें ली थीं, जिसमें चार चौके और वहीं एक तूफानी छक्का भी जड़ा था। उनके आउट होने के बाद रोहित और किंग कोहली ने भारतीय पारी को आगे बढ़ाना शुरू किया। इन दोनों के कंधों पर अपनी टीम को यहां से जीत की दहलीज तक ले जाने की बड़ाई जिम्मेदारी थी और श्रीलंका के सभी खूंखार गेंदबाजों की जमकर पिटाई करते हुए इन दोनों बल्लेबाजों ने भारतीय टीम को मुकाबले में बहुत अधिक मजबूत स्थिति में पहुंचा दिया था। जी हां दोस्तों, हिटमैन ने केवल बावन गेंदों पर 36 रन ठोक दिए, जिसमें उन्होंने छह चौके और एक छक्का लगाया था। तो वहीं विराट ने भी 36 गेंदों पर बावन रनों की पारी खेली। देखते ही देखते इन दोनों खिलाड़ियों के बीच शतकीय पार्टनरशिप ने लंका को मैच से बाहर फेंकने की पूरी तैयारी कर ली थी। टीम इंडिया मैच में आसानी से जीत की तरफ बढ़ रही थी। आखिर हो भी क्यों ना टीम इंडिया की दिल और धड़ाकन रोहित और कोहली ने भारतीय टीम को 160 रनों के पार पहुंचा दिया था। इन दोनों ने श्रीलंका की नाक में दम कर दिया था। rohit sharma तो आज सिर पर कफन बांध कर आए थे। वह अकेले ही लंका की धज्जियां उड़ाने पर तुले हुए थे। यहां तक कि उनकी विस्फोटक बल्लेबाजी पर तो खुद Virat Kohli भी मोहित नजर आ रहे थे। और देखते ही देखते कप्तान rohit sharma ने वानिंदु हसारंगा की गेंद पर छक्का लगाकर अपना शानदार शतक ठोक दिया था, जिस पर पूरे स्टेडियम ने खड़ाए होकर तालियां बजाई। ऐसा लगा था हम आसानी से यह मुकाबला जीतने वाले हैं, लेकिन तभी श्रीलंका की वापसी का शंखनाद होता है। जी हां दोस्तों, शानदार फॉर्म में लग रहे Virat Kohli अचानक अपना विकेट गंवा देते हैं। उन्होंने 80 रनों की एक दमदार पारी खेली, जिस दरमियान उनके बल्ले से आठ चौके और दो तूफानी छक्के भी निकले थे। उनके विकेट के बाद टीम इंडिया थोड़ा दबाव में नजर आ रही थी। सबको लगा था कि मैच अब बराबरी पर आ चुका था, पर श्रीलंका को क्या पता था कि अभी तो भारतीय टीम की शान rohit sharma के साथ ऋषभ पंत इतिहास के पन्नों में अपना नाम दर्ज करवाने के इरादे से आए हैं। टीम इंडिया के टॉप टू के बाद ऋषभ पंत ने भी श्रीलंका को सांस लेने का भी मौका नहीं दिया। रेड हॉट फॉर्म में चल रहे इस खिलाड़ी ने भी आते ही वनडे के इस महामुकाबले को टी ट्वेंटी बनाते हुए चौके छक्कों की झड़ाई लगा दी। नतीजा यह हुआ कि पलक झपकते ही उन्होंने रोहित के साथ मिलकर 80 रनों से भी अधिक की साझेदारी बना ली थी। rohit sharma ने 150 रनों का जादुई आंकड़ा पार कर लिया और उनके शानदार बल्लेबाजी से मुकाबला अंतिम ओवर में पहुंच गया। श्रीलंका के तो पसीने छूट चुके थे, लेकिन अब मैच आखिरी ओवर में था, जहां टीम इंडिया को जीत के लिए चाहिए थे छह गेंदों पर 18 रन। रोहित के साथ पंत खूंखार बल्लेबाजी कर रहे थे।
श्रीलंका को लगा कि वह मैच बचा लेंगे, लेकिन उन्हें क्या पता था कि यह तो तूफान के पहले की शांति थी। अंतिम लेकर आए रफ्तार के सौदागर मथिसा पाथिराना की पहली ही गेंद पर ऋषभ पंत का बल्ला गरजा। मिड विकेट के ऊपर से उन्होंने अपने करिश्माई अंदाज में बेहतरीन चौका बटोर कर अपने तेवर लंका को दिखा दिए थे। पूरा स्टेडियम इंडिया इंडिया के नारों से गूंज उठा था। तभी दूसरी गेंद पर कुछ ऐसा हुआ कि श्रीलंका की जीत की सभी उम्मीदें चकनाचूर हो गई। पाथिराना ने पंत को स्लॉट में गेंद डालने की गलती कर दी और ऋषभ इसे कहां छोड़ाने वाले थे। उन्होंने इस गेंद को भी अपने मिनी हेलीकॉप्टर शॉट से बाउंड्री के बाहर फेंककर टीम इंडिया की जीत सुनिश्चित कर दी थी। श्रीलंका के तो पसीने छूट चुके थे, उन्हें अपनी आंखों पर भरोसा नहीं हो पा रहा था। दोस्तों, भारतीय फैंस को तो लगा था अगली ही गेंद पर ऋषभ मैच समाप्त कर देंगे, लेकिन मुकाबले में अभी।